नमस्कार खब्राँ देस बुलेटें तो हडा स्वागते पेशने हुन तक्तिया खब्राँ स्युक्त राष्टर सुरख्या कॉंसल ने अफगानिस्तान वेच संगर्ष दे तुरंत रोक लगाउन अथे उत्थे संयुक्त समुची अथे नुमायंदगी वाली सरकार्पनाओं दा सदा देता है सुरख्या कॉंसल ने अफगानिस्तान वेच अंतराश्ट्री मानत अवादी कानुना अते मनुखी अधिकारा दे उलंगणा दिया खबरा दे डूंगी जिन्ता जाहर केती है एक प्रेस ब्यान विच सुरख्या कॉंसल ने अफगानिस्तान वे जहिंसा तुरंत रोकन आते सुरख्या सिवल परशासन आते संफितानक विवस्था बहाल करन दी अपील की थी सिवल राष्टर सुरख्या कॉंसल दे मेंबरा ने मौजूदा संकटनों हाल करन दी तुरंत गालपात दावी सदा देता है कॉंसल दे मेंबरा ने के है कि राष्टरी आम सहमती दी प्रक्किरिया जरीए अफगानिस्तान दे प्रतिनितिया ना शांतिपुरन हाल दे गालपात होनी चाहिए अफगानिस्तान दे स्थिती ते काल पारती प्रतान के विच स्युक्त राष्टर सुरख्या कॉंसल दी मीटि पालन करना चाहिए आम लोक दे जीवन दी सुरख्या ना जुड़े सारे अंतराश्टर नेमा दा पालन यकिनी होना चाहिए परिश्यद ने अफगानिस्तान वेच मनुखी साहता पचांड या कोश्यां तेज करंदावी सद्दा देता सुरख्या कॉंसल दे मेंबरा ने अफगानिस्तान वेच आतवा दमकाबला करन दी महत्ता ते जोर दिन दे आगे है कि अफगानिस्तान दे तरदी किसे होर देश नो ड्राण तमकान जा उसुते हमला करन दी इस्तेमाल नहीं होनी चाहिए ते ना ही तालिबान जा होर किसे समर्थन देना चाहिए देन आफगानिस्तान वेच सयुकतराष्टर सहाइता मेशर नो पूरा समर्थन देन दी गल्ल दो राण दिय को retrospect दे मेंबर मुलकां दे दूता करांद विच तैनात कार्मियां दी सुरख्या दे भी सूर दीता। काबुल वेच पार्थी राजदू तते उनादेवे पार्थी स्टाफ नु त्रंत पारत विच लियांता चाफेगा। विदेश मंत्राला दे बुलारे अरिंदम बाग्ची ने अपने ट्वीट विच कहा है कि ए फ्यासला अफगानिस्तान विच मुझूदा हला दे मदि नजर लिया गया है। विदेश मंत्री डाक्टर एस जय शंकर ने कहा कि सरकार काबूल दी स्थितिते लगातार नजर राख रही है। जरी सेथ मंत्राला नुसार हुन तक करोना महामारी करन 4,002,899 लुकां दिया जाना जा चुक्याने। 3,609 टी के लगाए जा चुके रहे विदेदी नठा सिलाक 13,919 करोना टीगें दिया खुराकां दितियां कहिया। सिउक्त अरब अमिरा तते ओमान वेच होन वाले T20 वेश्व काप लई आए से सी वल्लों समासार ने दा इलान कार दिता गया। ये टूर्णामेंट्स ताराक्तूबर तो शिरू होवेगा ते T20 क्रिकेट वेश्व काप दा फाइनल 14 नवंबर नुखेट आचावेगा। अंदराष्टरी क्रिकेट काउंसल वल्लों आज दुबाई वेच मैचा दिया तरिका दा इलान केता गया। इना दोरान हार एक ग्रूप जो चोटी दिया दो टिम्मा टूर्णामेंट्स ते सुपर बारा पढ़ा दे विच पहुंचन गिया। जो के 3 अक्तूबर तो शिरू होवेगा। ICC वलो जारी प्रेसर रिलीस वीच दस्या गया है के सुपर बारा दा दुचा गेड आबू ताबी दे विच ते अक्तूबर तो शुरू होना है। ग्रूप एक तहत ऑस्ट्रेलिया ते दखन अफ्रिका वचाले मैच ते अक्तूबर नू होवेगा। जातके शाम समय इंग्लैंड ते वेस्ट इंडिस वचाले मुकाबला दुबई दे विच करवाया चावेगा। पुराणे विरोधी इंग्लैंड अथे अक्तूबर नू मुंबई विच पढ़नगे। ग्रूप मैच 6 नवंबर नू अउस्ट्रेलिया ते वेस्ट इंडिस वचाले आभूत आभीदे विच खेड़े जानवले मुकाबले अते शार्जाहा विच इंग्लैंड अते दखन फ्रिका ते नाल होनवाले मैच नाल समापत होणगे। ग्रूप दो मुकाबले 4 अक्तूबर नू दोबाई विच पार्त ते पाकिस्तान वचाले मुकाबले तो शुरू होनगे। इस तो बाद 6 अक्तूबर नू पाकिस्तान दा मुकाबला नियूस्जिलेंड नाल शार्जाहा विच होवेगा। अफगानिस्तान विच पच्ची अक्तूबर नू शार्जाहा विच ग्रूप बी दे पहले गेट दीजेतू टीम विरुद मैच नाल अपनी मोहिम दे शुरूआत करेगा। ग्रूप मैच आठ नुवंबर नू समापत होणगे। पार्त ग्रूप A दे पहले गेट दे क्व पई विच करवाया चावेगा। इन अदों में सेमी फाइनल मैच आप लई राक में दिन रखे गए ने। इस दिन आल ही खबरांदा ए बुलेटिन खतम होंदा इजासतिय। नमस्कार।